दिल्ली से कामाख्या जा रही नॉर्थ ईस्ट एक्सप्रेस रघुनाथपुर रेलवे स्टेशन के पास हुई दुर्घटनाग्रस्त। कई डिब्बे हुए बेपटरी। रेलवे अधिकारियों ने एक यात्री के मौत का किया पुष्टि। विदित हो कि भारतीय रेल, जिसे देश की धड़कन कही जाती है, लेकिन दुर्घटना का सबब अपने आप में सभी तैयारियों के काले चिट्ठे को खोल देता है। तस्वीर दानापुर रेलखंड के रघुनाथपुर रेलवे स्टेशन के समीप से है, जहां नॉर्थ ईस्ट एक्सप्रेस बेपटरी हो गई है और कई डब्बे पटरी से नीचे उतर गए हैं। हालाँकि इसको देखते हुए रेलवे प्रशासन दानापुर ने आधिकारिक नंबर जारी किया है और उन्होंने अपने स्वजन, वो यात्री जो दिल्ली से कामाख्या जा रहे थे, जो नॉर्थ ईस्ट एक्सप्रेस में सवार थे, अब उन लोगों के स्वजनों की जानकारी के लिए यह नंबर जारी किया गया है। विदित हो कि रेल प्रशासन ने एक यात्री के मौत की भी पुष्टि की है। वहीं अंधेरा होने के कारण रेस्क्यू टीम तो जरूर घटनास्थल पर पहुँच गई है, लेकिन रेस्क्यू करने में काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। हालाँकि दर्जनों की संख्या में एंबुलेंस पहुँच गए हैं। अतिरिक्त गाड़ियों से रेलवे के कई बड़े अधिकारी घटनास्थल पर पहुँच चुके हैं, लेकिन एक एक करके उन तमाम बोगियों को हटाया जा रहा है। मिली सूत्रों की जानकारी के हवाले से आगे के दो जनरल एवं एक स्लीपर कोच तत् एवं पीछे के कुल कोच मिलाकर के चार ऐसे कोच हैं जो बेपटरी हुई है। हालाँकि इन तमाम चीज़ों की जानकारी को लेकर वहां के आम लोग भी घटनास्थल पर भारी मात्रा में पहुँच गए हैं। इन तमाम चीज़ों के बीच आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं कि लोग किस प्रकार आपाधापी में हैं। हालाँकि रेलवे प्रशासन पूरी मुस्तैदी के साथ काम करने में जुटी हुई है और वो आम लोगों से भी निवेदन कर रही है कि वो लोग धैर्य बनाएँ और रेस्क्यू करने में मदद करें।